देश दुनिया में मैं हूँ आपके साथ शुतिश रवास्ताव सीदे बात इस्राइल और लेबनान की क्योंकि इस्राइली सेना ने हिजबुला के एक और कमांडर को खत्व करने का दावा किया है इस्राइली सेना ने काया कि शुरवाती रपोर्ट में हिजबुला की बदर यूनिट के चीफ अबूरिदा की मारे जाने की संभावना और इससे इस्राइल के ऑपरेशन बेरूत का राउंड टू कहा जा रहा है क्या कुछ है मामरा देखे रपोर्ट कौन है मुसाद का मैजिक मैन किसने दी नसराइला के हेड़कौर्टर में मौझूद होने की इनफॉर्मेशन हिजबुला के भीतर कौन है वो भेदिया जिसने दी इस्राइल को नसराइला के लोकेशन की सठीक जानकारी किसने पहुँचाई इस्राइल डिफेंस फोर्ट को मिनट टू मिनट नसराइला के मौम्मेंट की सुचना डवाल एजेंट ने कैसे बेरूत में बैठे बैठे ले ली नसराइला की जान पूरी दुनिया हत्परफ है कैसे मारा गया हिजबुला चेफ नसराइला वर्षो से सिर्फ स्क्रीन पर दिखले वाला नसराइला कहां रहता है कहां से वीडियो जारी करता है कहां बना है उसका गुप्त ठिकाना कब बैठता है एड़कॉर्टर में कब करता है मिटिंग इस्राइल की खुफिया एजेंसी मुसाद बीज सालों से इसकी इन्फॉर्मेशन जुटा रही थी लेकि 26 सितंबर दो हजार चॉविस तक नसराइला मुसाद के रडार को चक्मा देने में कामयाब होता रहा साल उठेहें कि 27 सितंबर की रात ऐसा क्या हुआ कि नसराइला की लोकेशन मुसाद ने ट्रैक कर लिया IDF ने फाइटर प्लैन F-35 को बेरूत रवाना किया और नसराइला को छिकाने लगा दिया कौन है वो भे दिया क्या है उसका नाम जिसने इसराइल को बताया नसराइला का लाइव लोकेशन 18 वर्षों से नसराइला अंडरग्राउंड था हिजबुल्ला के टॉप कमांडो तक को पता नहीं होता था कि नसराइला कब कहा दिखाई देगा लेकिन मुसाद में फिर भी उसका काम तमाम कर दिया कहा जा रहा है कि हिजबुल्ला के अंदर बैठे इसराइली सोस ने डसराइला का लोकेशन आईडियेफ के साथ शेयर किया आईडियेफ ने इसकी तदकाल सूचना बिन्यामी नेतनियाहु को दी लेकिन उस वक्त नेतनियाहु स्युक्त राष्ट में भाशन दे रहे थे इस बीच इसराइली एरफोस ने तैयारी शुरू कर दी एफ-35 फाइटर प्लेन में बंकर बस्टर बंक फिट कर दिया गया उधर भाशन खत्म होते ही नेतनियाहु ने फोन उठाया हुए हादीर शल दीर, हमनों हमर्कजी शल दीर हरेशा शल इरान हुए अनशव हैं हुए अद्रिखले है तोखनित लाश्मदत इसराइल हुए लो रक हुपाल लेड़ एरान, हर्ब पामीं हुगम ही फाइल उत इरान इसराइल अपने अस्तित्व के लिए चुनाती बने दुश्मनों का काम तमाम करने में धर्ती पर सबसे तीज काम करने वारा देश है नसर अला को मारने इतना आसान नहीं था लेकिन जो आसान हो वो काम मुसाथ के हिस्से नहीं आता है देखिया रपोर्ट नसर अला को मारना इतना आसान नहीं था लेकिन जो आसान हो वो काम मुसाथ के हिस्से नहीं आता मुसाथ तो वो है जो बतला लेने के लिए 15 सालों तक अपने दुश्मन का पीशा करता है उन्हें मौत के घाट उताता है जिन्होंने म्यूनिक फॉलम्पीक के दौरान उसके 11 खिलाडियों को मारा था 1972 की वो घटना पुरी दुनिया के सामने नजीर है कि मुसाथ काम कैसे करता है फिलिस्तिन लिबरेशन और्गनाईजेशन यानि पेलो से जुड़े लोगों ने ऑपरेशन फ्लैक सेप्टमबर के तहते इसराईली खिलाडियों की हत्या करती मुसाद ने उन सभी लोगों के हत्या की योजना बनाई जो किसी तरह से ऑपरेशन ब्लैक सेटमबर से जुड़े थे इस मेशन को नाम दिया गया रैट आफ गॉड यानि इश्वर का कहर मुसाद के एजन्टों ने ऑपरेशन ब्लैक सेटमबर से जुड़े लोगों को दुनिया के कई देशों में घूम घूम कर मारा खुफिय एजेंसी मुसाद कितनी सटिक जानकारी के साथ काम करती है इसके अनेक उदाहरण है हमास चीफ इसमाइल हानिया को इरान ने अपनी राजधानी तेहरान में च्छपा रखा था इरान के टॉप लिज्जे कमांडों का दस्ता जो रिवलोशनरी गाड से ठेउने हानिया की सुरक्षा में लगाया गया था लेकिन मुसाद के एजेंटों ने इस सुरक्षा दिवार में सीन्थ रखा दी हानिया की लाइव लोकेशन का पता लगाया हानिया अपने साथ तालो वाले बंद दरवाजे के भीतर बैठा बैठा धमाके में बुराता बढ़ गया इसराइल अपने स्तित्तों के लिए चुनावती बने दुश्मनों का काम तमाम करने में धर्ती पर सबसे तीज काम करने वाला देश्रे जादगोर के तरह काम करने वाला मुसाद यूही नहीं हरेत अंगेज आपरेशन के लिए चर्ची थे इसके संगठनात मंक्षमता, इसका सूचना तंत्र, इसके एजेंटों की बहादुरी और देश्र के प्रती समर्पन का भाव इन्हें दूसरी तमाम खुपिया एजींसियों से अलग करती है यहाँ यह समझना बहुत जरूरी है कि मुसाद आखिर आपरेशन को अंजाम कैसे देता है मुसाद के कुल छे डिपार्टमेंट है पहला है कलेक्शन डिपार्टमेंट जो जासूसी कारवाईयों को अंजाम देता है दूसरा है पॉलिटकल एक्शन एंड लाइसन डिपार्टमेंट जो राजनीतिक कदिविदियों को अंजाम देता है और दूसरे देशों की सरकारों से दीर करता है तीसरा है स्पेशल ऑपरेशन डिवीजन यही डिपार्टमेंट मुसाद के लिए खतरनाक ऑपरेशन को अंजाम देता है चौथा है एलेपी डिपार्टमेंट जो साइकलोजिकल वारफेर और प्रॉपेगैंडा ऑपरेशन करता है पांच वा है टेकनोलोजी डिपार्टमेंट जो मुसाद के लिए हत्यार गैजेट जैसी चीज़े डेवलफ करता है छटा है रिसर्च डिपार्टमेंट जो बैक डाउन से लेकर दूसरी चीज़ों की जानकारी एजेंसी को देता है कौडिनेशन का अगुत नमूना है खोफिया अजेंसी मुसाद और इसराइली सरकारी संगठन पर जान छिड़कती है यही कारण है कि मुसाद के अखरिब साथ हजार स्टाफ है इस जासूसी अजेंसी का सलाना बजट तीन बिलियन डॉलर के आसपास है रुपिया में यह राखशी दो सो पचास अरब से जादा है मुसाद के सबसे टॉप रिंग के अफसर इसके डाइरेक्टर होते ही यह डाइरेक्टर किसी अफसर शाही वाले कंतर में फंसे बिना सिधा प्रधार मंतरी को रिपोर्ट करते ही जबना सरला के हैड़क्वाटर में मौजू अफसर बिना सिधा प्रधार में फंसे बिना सिधा प्रधार में अजर्गי ישראל, ऐले यानים गדולים ईाने हम भोड़ सब्सा स्से, आफसे, गले एसंस, बिना नñas, 10 से किसे बादें ситу Guevay बतनुपा, अन्हों मनत्खीन, अन्हों नखुशीन लामशीख लाकות मरेवेनो, लाशीव लवतेम पोशवेनो, लाखजीर अत कौल चतुफेनो.